नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों, मैं तरुण स्वर्णकार आपके लिए चरक उत्तरार्ध के लेक्चर्स की सीरीज़ लेके आया हूँ। <clears throat> दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe our YouTube channel and press the bell icon for latest updates. दोस्तों, पिछले वीडियो में हम ग्रहणी चिकित्सा अध्याय की बात कर रहे थे। उसमें हमने विभिन्न लक्षण जो थे, वह दोषानुसार हो चाहे सामान्य लक्षण हो, ग्रहणी के निदान संप्राप्ति हो, ठीक है, उनके पूर्व रूप हो, उन सब के बारे में अपन ने बात कर ली थी। इसके अलावा धातु निर्माण क्रम, देहाग्नि, धात्वाग्नि की, भूताग्नि की महत्ता के बारे में अपन ने पढ़ लिया था, चार प्रकार की अग्नियों के बारे में पढ़ लिया था, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक जो अपन है कवर कर चुके हैं, ठीक है। अवस्था पाक का वर्णन भी अपन ने देख लिया था। तो अब हम आगे बढ़ेंगे ग्रहणी रोग से रिलेटेड विभिन्न चिकित्साओं की, इसके अलावा तीक्ष्णाग्नि और मंदाग्नि रोग व उनकी चिकित्साओं की, और शमशन, विषमाशन और अध्यशन के बारे में डिटेल में जानेंगे। <clears throat> तो आइए मंगलाचरण करते हैं, भगवान गणेश को याद करते हुए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। भगवान गणेश हमारे सभी विघ्नों को दूर करें, हमारा पढ़ाई में यूं ही मन लगता रहे। इसी सोच के साथ चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो यहाँ पर शुरुआत करते हैं चिकित्सा सूत्र से या चिकित्सा सिद्धांत से। यहाँ पे ये दो तीन श्लोक हैं, तीनों ही चिकित्सा सिद्धांत हैं। सबसे पहले इसमें बता रखा है कि अगर ग्रहणी रोग में आम अधिक मात्रा में उपस्थित हो यानी साम ग्रहणी हो तो क्या होगा। तो उसके लक्षण दे रखे हैं यहाँ पे, क्या क्या है। मूर्छित कुपित वातादि दोष जब ग्रहणी में आश्रित हो जाते हैं तो साम ग्रहणी रोग उत्पन्न होता है। इसमें विष्टम्भ यानी कब्ज, प्रसेक मुख से पानी का स्राव होना, उदर में अर्ति, उदर में दाह, अरुचि, भारीपन, ये जो है साम ग्रहणी के लक्षण हैं, ठीक है। इसमें कराना चाहिए अपन को वमन, ठीक है, वमन इसकी मुख्य चिकित्सा है। तो यहाँ पे वमन द्वारा चिकित्सा साम ग्रहणी में करनी चाहिए। दूसरी चीज़ यहाँ पे बता रखा है कि लीनम पक्वाशयस्थम वा अपि आमम श्राव्यम स दीपनई शरीरानुगते सामे रसे लंघन पाचनम। यानी अगर ना जो आम है वो कोष्ठ यानी पक्वाशय में अगर लीन हो जाता है, लीनम पक्वाशयस्थम वा अपि आमम, तो वहाँ पे दीपन और शोधन यानी विरेचन जो है यहाँ पे करना चाहिए। दीपन के साथ साथ विरेचक औषधियों, दीपन शोधन के साथ विरेचक औषधियों का जो है यहाँ प्रयोग करना चाहिए। कब करना चाहिए? वहन आम is in कोष्ठ यानी वा लीनम पक्वाशयस्थम वा अपि आमम, इसमें, ठीक है। साम ग्रहणी में अपन को वमन द्वारा चिकित्सा करनी थी। पक्वाशय में लीन दोषों की चिकित्सा अपन को दीपन और शोधन यानी विरेचन, शोधन में यहाँ पे लेना है, विरेचन द्वारा चिकित्सा करनी थी, ठीक है। अगर आम शरीरानुगते सामे यानी संपूर्ण शरीर में अगर आम फैल गया तो लंघन पाचन चिकित्सा यहाँ पे बताई गई है, लंघन पाचन देकर उसे नष्ट करना चाहिए सामरस को, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया चिकित्सा सूत्र। पहली यहाँ पे सामग्रहणी की चिकित्सा वमन द्वारा, दूसरी लीनम पक्वाशयस्थम वा अपि आम है यानी पक्वाशय में लीन जो आम है उसकी चिकित्सा दीपन शोधन के साथ साथ विरेचन औषधियों द्वारा। और फिर तीसरी, अगर आम संपूर्ण शरीर में फैल गया है, शरीरानुगते आमे है, शरीरानुगते स आमे है, तो लंघन पाचन द्वारा चिकित्सा करनी चाहिए, ठीक है। आगे हम पंचकोल पेया का प्रयोग भी आता है, दीपन पाचनीय होती है, दीपनी होती है, इसलिए दीपन औषधियों के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। फिर वातज ग्रहणी की चिकित्सा, वातज ग्रहणी में क्या है, दीपनम युतम, दीपनीय युतम सर्पी यानी स्नेहन कर्म, ठीक है। दीपन द्रव्यों से सिद्ध किया हुआ घृत से पान कराना है, ठीक है। ये स्नेहन कर्म हो गया एक तरह का, ठीक है, आप ये याद रखिएगा। फिर वातज ग्रहणी में घृत प्रयोग बता रखा है कि घृत द्वारा स्नेहन और स्वेदन के पश्चात वातघ्न तैलों का मर्दन करके निरूह अस्थि देना। तो पहली चीज़ यहाँ पे यह आ गया दीपनीय सर्पी का प्रयोग, कि दीपनीय द्रव्ययुक्त सर्पी का प्रयोग। दूसरा घृतपान द्वारा स्नेहन फिर स्वेदन करा के वातघ्न तैलों का मर्दन करके जो है निरूह बस्ती देना। तो पहला घृतपान, दूसरा निरूह बस्ती, तीसरा क्या है यहाँ पे, तत् एरंड तेलेन सर्पिषा तैल, सर्पिता तैलवकेन वा, कि एरंड तेल से, ठीक है, जो है एरंड तेल और क्षार को मिक्स करके उसका विरेचन करना चाहिए, ठीक है, एरंड तेल में क्षार मिलाकर, स क्षारेण अनिले शांत, ठीक है, एरंड तेल प्लस क्षार का प्रयोग विरेचन के लिए करते हैं या तो, या फिर तैलवक घृत में क्षार मिलाकर, तैलवकेन लिख रखा है ना, तो एरंड तेल या तैलवक घृत इसको क्षार में मिलाकर जो है यहाँ पे विरेचन के लिए प्रयोग करना चाहिए। समझ में आ गई होगी आपको बात। यहाँ पे विरेचन कर्म का बता रखा है वातज ग्रहणी में, तो किसके द्वारा विरेचन है यहाँ पे, एरंड तेल प्लस क्षार या तैलवक घृत प्लस क्षार के द्वारा।
फिर आगे आते हैं अनुवासन वस्ती। तो अनुवासन वस्ती में यहाँ पे क्या देगा, दीपनीय द्रव्य, अम्ल रस, वाताग्न द्रव्यों से सिद्ध किए तेल द्वारा मात्रा अनुसार अनुवासन बस्ती का प्रयोग करना चाहिए। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। फिर उसके बाद लघु भोजन के साथ नित्य घृत प्रयोग बल के अनुसार जो है यहाँ पे बता रखा है। तो कौन कौन सी चिकित्सा हो गई वातज ग्रहणी में? घृतपान, दीपनीय युतर, दीपनीय युतम सर्पी नाम से आया है, तो घृतपान द्वारा स्नेहन, फिर स्नेहन स्वेदन करके वातग्न तेलों से मर्दन करके निरूह वस्ती देना है। फिर तीसरी चिकित्सा विरेचन की थी, उसमें एरंड तेल प्लस क्षार या तिलवक घृत प्लस क्षार का प्रयोग किया गया था, ठीक है। फिर उसके बाद अनुवासन बस्ती, दीपनीय द्रव्य, अम्ल रस व वातग्न द्रव्यों से सिद्ध तेल द्वारा अनुवासन बस्ती देना। फिर लघु भोजन के साथ नित्य घृत प्रयोग बल के अनुसार, ठीक है, ये आप याद रखना। फिर इसमें कुछ योग आएंगे, कौन कौन से योग? पहला दशमूलाद्य घृत, ठीक है, इसके अलावा नाम याद रखने इनके बस आपको अभी तो। इसके अलावा त्रियुषणाद्य घृत, ठीक है। फिर आगे हम बात करें पंचमूलाद्य घृत एवं चूर्ण, ठीक है। फिर आ, फिर आगे आएगा और अभी फिर यहाँ पे आता है अपने आम और पक्व पुरुष की परिभाषा, इंपॉर्टेंट है। तो गुरु अगर हो, आम होगा, आम में क्या होगा, कफ होगा, कफ क्या होता है, गुरु होता है। तो कच्चा मल गुरु होने के कारण पानी में डालने पर डूब जाता है, और यदि मल पका हुआ हो तो पानी में डालने पर तैरने लगता है। किंतु अत्यंत पतला और अत्यंत कठिन मल या अधिक शीतल और कफ से दूषित हो तो इन परीक्षाओं द्वारा जो है अपन ज्ञात नहीं कर सकते हैं कि ये साम है कि निराम है। मतलब या तो अधिक पतला हो, अत्यधिक पतला हो तो भी वो डूब जाएगा, अत्यधिक कठिन हो तो वो तैर भी सकता है या डूब भी सकता है गाढ़ा होने पर, ठीक है। फिर अधिक शीतल हो, शीतल हो तो भारी होगा, वो डूबेगा, और कफ से दूषित होने पर वो डूबेगा, ठीक है, मल। तो इसलिए यहाँ पे ऐसे टाइम में क्या होता है कि पक्को है कि निराम है, इसकी परीक्षा करना कठिन होता है। इन जनरल जो कच्चा मल होता है वो गुरु होने के कारण पानी में डालने पर डूब जाता है और पक्को मल तैरता रहता है। ये चीज़ आप याद रख लेना, ये दो नंबर पाँच नंबर में पूछ ली जाती है, ठीक है। साम व निराम मल होने पर चिकित्सा, अगर आम है तो आम का लंघन पाचन करना है, तो साम होगा तो पाचन औषधि का प्रयोग करना है, निराम है तो संशमन औषधि का प्रयोग करना है। ये बात आप जानते ही हैं, ठीक है। इसमें आपको कुछ समझाने लायक तो कुछ है नहीं, आप समझ गए होंगे ये चीज़ तो। ये आम है तो आम का पाचन करना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आम का पाचन नहीं होगा तब तक चिकित्सा उसकी संभव नहीं है। और निराम है, पहले से पक्व है, तो संशमन औषधि द्वारा दोषों को शांत करना है, ठीक है।
आगे चित्रकादि गुटिका या चित्रकादि वटी, ये याद कर लेना, कई बार ये पाँच या दस नंबर में पूछ लेते हैं। चित्रकम पिप्पली मूलम द्वौ क्षारौ लवणानि च व्योषम हिंग्वजमोदाम च चव्यम चत्र चैत्रकम चूर्णयेत। गुटिका मातुलुंगस्य दाड़िम रसेन वा, यहाँ पे मातुलुंग और दाड़िम स्वरस की भावना दी गई है। कर्ता विपाच्य अत्यामम दीपयत्याशु चानलम, मतलब वातशामक प्लस दीपन कर्म करती है, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। फिर आम पाचन के लिए विविध योग बता रखे हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या बता रखा है कि आम पाचन के लिए सोंठ, अतीस, नागर मोथा, इनका क्वाथ अथवा इन तीनों का कल्क, हरड़ का चूर्ण, केवल हरड़ का चूर्ण भी आम पाचन करता है। सौंठ का चूर्ण इन्हें गर्म जल के साथ पीने से आम दोष का पाचन होता है, ठीक है। नागरादि क्वाथ, नागरादि कल्क, हरित की चूर्ण या शुंठी चूर्ण, इनका जो प्रयोग है यहाँ पे आम पाचन के लिए किया जाता है, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं लाक्षणिक चिकित्सा कि जब व्यक्ति ग्रहणी से पीड़ित हो, उसका मल आम हो, वात कफजन्य ग्रहणी हो, उदर में शूल हो, तो इंद्रिय, इंद्रिय किसे बोलते हैं? वत्सक आपने पढ़ा है कुटज, तो कुटज का जो बीज होता है उसे इंद्रिय बोलते हैं। घी में भुनी हींग, अतीस, मीठा वत, सोचर लमक, है ना, सोवरचल लवण, इसके अलावा हरड़ का कपड़छाल चूर्ण, इन सबको समान मात्रा में लेकर गर्म जल से या मट्ठे से ग्रहण करना चाहिए, ठीक है। फिर हम आगे आते हैं पिप्पल्याद्य चूर्ण, मरीचादि चूर्ण, ठीक है, ये नाम याद रखने के हैं, आपको नाम याद रखने हैं इनके। फिर चार अम्ल द्रव्यों का प्रयोग जो है यहाँ पे किया जा सकता है, वो आप देख लेंगे वो तो। फिर विभिन्न यवागुएं बता रखे हैं यहाँ पे, उनका प्रयोग। पंचकोल दीपन पाचन करता है, इसलिए वो इम्पोर्टेंट है। अब आता है ग्रहणी में तक्र प्रयोग क्यों करते हैं, ग्रहणी और अर्श में। तो यहाँ पे तक्रम तु ग्रहणी दोषे दीपन ग्राही लाघवात, कि तक्र का प्रयोग ग्रहणी दोष में इसलिए करते हैं क्योंकि वो दीपन करती है, ग्राही होती है और लघु होती है, ठीक है, लघु पाके होती है। श्रेष्ठम मधु प्राकृतवान च पित्तम, पाकित्वान न च पित्तम प्रकोपयेत, कि ठीक है। अब ये क्या होती है, वात कफ शामक का तो अपन ने चौदहवें चैप्टर में पढ़ लिया था, बट ये पित्त को भी प्रकोपित नहीं करता है। क्यों? क्योंकि तक्र अम्ल जरूर होता है लेकिन उसका विपाक क्या होता है, मधुर होता है। तो मधुर विपाकी होने के कारण जो है वो पित्त का प्रकोप नहीं करता है, ठीक है। फिर है कषायो उष्ण विकासित्व रोक्षय रोक्षयश्च कफे हितम, कि एक तो कषाय होती है, उष्ण होती है, विकासी होती है, रुक्ष होती है, इन सब कारणों से ये कफज चीज जो रोग है, कफज जो दोष है उसका नाश करने वाली होती है, ठीक है।
अब वात का नाश क्यों करेगी? स्वाद अम्ल सांद्रत्वात् सद्य सद्यस्कम विदाहितत्, ठीक है, सद्यस्कम विदाहितत् यानी कि अपने स्वादु अम्ल सांद्र होने के कारण जो वात विकृति में भी हितकर है। इसलिए क्या है, सद्य बनाया गया तक्र सेवन मतलब तुरंत जो हैंड टू हैंड ताज़ा बनाया गया जो तक्र सेवन है कभी भी दाह उत्पन्न नहीं करता। तभी तो कहते हैं ताज़ी छाछ पीनी चाहिए। फिर इसलिए उदर अर्श रोगों में और यहाँ तक कि ग्रहणी रोग में भी तक्र का विधान बताया गया, तक्र का प्रयोग हित बताया गया है, ठीक है। फिर आता है तक्रारिष्ट। अब तक्रारिष्ट में आप उसमें भी पढ़ गए हैं अर्श रोग में, लेकिन यहाँ और अर्श रोग वाले में एक सबसे बड़ा अंतर है लवण का। यहाँ पे पंच लवण देखो, सेंधा नमक, सोचर नमक, वीर नमक, समुद्र नमक, औद्भिद नमक, पांचों नमकों का यहाँ पे लवण का यहाँ पे प्रयोग किया गया है, ठीक है। ये बहुत डिफरेंस है, ये चीज़ आप याद रखना कि लवण युक्त तक्रारिष्ट कौन से रोग में दिया जाता है, तो वहाँ पे अर्श भी देंगे वो, ग्रहणी भी देंगे। अब ये आपको युक्ति लगानी है कि भाई ये किस में पढ़ा है आपने, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। <clears throat> फिर पित्तज ग्रहणी की चिकित्सा। पित्तज ग्रहणी चिकित्सा में क्या क्या बता रखा है यहाँ पे? पित्त अपने स्थान में उपस्थित हो, उसमें उत्क्लेश हो रहा हो, बढ़ा हुआ पित्त हो, जाठराग्नि को नष्ट कर रहा हो, यह बात मानकर जानकर पित्त को विरेचन द्वारा और वमन द्वारा निकालना चाहिए, ठीक है। विरेचन और वमन पहली चिकित्सा हो गई। दूसरी, <clears throat> विदाह न उत्पन्न करने वाले लघु अन्न द्वारा सिद्ध आहार रस में तिक्त रस वाले द्रव्यों को मिलाकर जांगल पशु पक्षियों के मांस रस से या मूंग मसूर आदि के यूज से या खड़ यूज से या दीपन और ग्राही औषधियों तथा घृत मिलाकर खट्टे अनार का रस से भोजन कराना चाहिए। यानी तिक्त साधित घृत, तिक्त द्रव्य साधित घृत का प्रयोग कराओ या तो, या दाड़िम रस मिश्रित खड्डीयूष, मुदगयूष और जांगल मांस रस का प्रयोग करो। शॉर्ट में बता दिया। सबसे पहले मैंने क्या बताया, वमन विरेचन कराओ, ठीक है। तिक्त की पहले, पित्त की पहले विरेचन ज़्यादा श्रेष्ठ चिकित्सा, तो विरेचन वमन कराओ, ठीक है। <clears throat> मतलब विरेचन कराने से पहले तो वमन कराना ही चाहिए, तो वमन विरेचन कराओ मतलब शोधन कराओ पहले उसका। फिर तिक्त द्रव्य साधित घृत, जैसे कि तिलवक घृत, महातिक्त घृत, इनका प्रयोग करवाओ, ठीक है। इसके अलावा दाड़िम रस मिश्रित खड्डीयूष या दाड़िम रस मिश्रित मुदगयूष या दाड़िम रस मिश्रित जंगल मांस रस का प्रयोग कराना चाहिए एवं दीपन ग्राही घृत युक्त भोजन देना चाहिए अग्नि दीपन के लिए, ठीक है, दीपन ग्राही घृत।
फिर उसके बाद चंदनाद्य घृत, नाम याद रखना है, ठीक है, ये पित्तज ग्रहणी में काम आता है। नागराद्य चूर्ण पित्तज ग्रहणी में उपयोगी है। भूनिम्बाद्य चूर्ण, ठीक है, ये भी आप याद कर सकते हैं। फिर उसके बाद नाम याद रखने हैं इनके, वचाद्य आदि चूर्ण, कि वचा इसमें मेन कंटेंट है, पहला कंटेंट है, इसलिए वचाद्य आदि चूर्ण। फिर किराताद्य चूर्ण, इनका प्रयोग सबका जो है पित्तज ग्रहणी में किया जाता है। फिर श्लेष्मिक ग्रहणी में चिकित्सा, तो यहाँ पे क्या है कि कफ से दूषित हो जाती है अगर ग्रहणी, तो विधि पूर्वक क्या कराना है, वमन कराने के बाद पहली चिकित्सा क्या होगी, वमन। दूसरी चिकित्सा क्या होगी, कटु अम्ल लवण क्षार तिक्त द्रव्यों का प्रयोग करके अग्नि को दीप्त करना, ठीक है। आप जानते हो कफ का शमन करना के लिए क्या है, कफ का शोधन करने के लिए वमन कराते हैं, शमन के लिए कटु अम्ल लवण रस का सेवन, ठीक है। अब यहाँ पे आ, आप सोचेंगे अम्ल और लवण रस का सेवन क्यों कराया, क्योंकि श्लेष्मिक ग्रहणी में क्या होता है, जो अग्नि मांद्य हो जाती है, ठीक है, अग्नि मांद्य हो जाती है क्यों, कफ के आवरण के कारण। तो उस कफ को दूर करना जरूरी है, आवरण हटाना जरूरी है ताकि अग्नि दीप्त हो। तो अग्नि दीपन के लिए यहाँ पे अम्ल और लवण रस का प्रयोग बताया गया है, ठीक है। इसी के अलावा क्षार, क्षार की आप प्रॉपर्टीज पढ़ ही चुके हैं कि क्षार जो होता है वो कफ को काट काट के बाहर निकालने का काम करता है, इसलिए यहाँ पे क्षार प्रयोग। तिक्त द्रव्यों का प्रयोग बताया क्योंकि यहाँ पे थोड़ी बहुत पित्त की इन्वॉल्वमेंट जो रहती है वो अग्नि बढ़ाने के लिए, तो वहाँ पे तिक्त द्रव्यों का प्रयोग किया जाता है। तिक्त द्रव्य रोचन का काम करता है, भोजन में रुचि उत्पन्न करने का, ठीक है। अग्निदीपक द्रव्य अनेक अम्ल रस के द्रव्य हैं, ठीक है, कटु रस के द्रव्य, उनको अग्निदीपन के लिए प्रयोग किया जाता है। फिर आता है यहाँ पे मधुकासव, ठीक है, दुरालभासव आगे। फिर आता है मूलासव, ठीक है, मूलकाद्य से मूलासव के साथ साथ एक याद रखना मूलकाद्य तेल, यहाँ ये किसमें आएगा, आगे वात व्याधि पढ़ेंगे उसमें, ठीक है। पिंडासव, इनके सिर्फ नाम याद रखना है आपको। मध्वरिष्ट, ठीक है। इसके अलावा पिप्पली मूलाद्य चूर्ण, पिप्पली मूलाद्य घृत, क्षार घृत, ठीक है, इन सब का जो है यहाँ पे प्रयोग किया जाता है। पिप्पली मूलाद्य क्षार, भल्लातक क्षार, ठीक है। फिर दुरालबाद्य क्षार, भूनिम्बादि क्षार, जितने नाम आपको याद हो जाएं। हरिद्रादि क्षार, क्षार गुटिका, ये इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि कृष्णात्रेण भाषितम, कृष्णात्रेय द्वारा दी गई है, ठीक है। यह आप याद रखिएगा, पीजी के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। आप एक डायरी बना लीजिए जिसमें जितने भी ये कृष्णात्रेयण भाषितम वाले हैं, जैसे उनको अलग कर दिया, या फिर कुछ होता है जैसे एक योग आएगा जो आ, मतलब शिव जी द्वारा प्रदत्त है, ठीक है। जैसे आप अगध पढ़ेंगे उसमें महा गज अस्थि गज अस्थि ऐसा कुछ है वो अगध, उसके बारे में अपन पढ़ेंगे ट्वेंटी थर्ड चैप्टर में, ठीक है।
उसमें महागज अस्थि अगद ऐसा कुछ नाम है उसका, तो उसमें भी वहाँ पे भी क्या है वो शिव जी द्वारा दिया हुआ है, त्र्यंबकम लिखा है उसमें एक वर्ड, तो मतलब शिव जी द्वारा दिया गया है वो। तो ऐसे ही है यहाँ पे अलग अलग आचार्य, जो चरक संहिता के अलावा जो अदर आचार्य हैं उनके अलग से लिखने हैं आपको। जैसे यहाँ पर कृष्णात्रेय द्वारा भाषित है, ये पहले भी आया कृष्णात्रेय भाषितम वाले, तो उनको सबको एक साथ लिखना है। फिर चतुर्थ क्षार, चतुर्थ क्षार कहाँ लोहे पात्र में बनाते हैं इसको, ये चीज़ याद रखनी है, ठीक है। फिर हम आगे आते हैं तो आगे पंचम क्षार। फिर एक चीज़ है जो पीजी के लिहाज से इम्पोर्टेंट है, पंचकर्म कहाँ किया गया है, ठीक है। तो पंचकर्म का मेनली है सन्निपातज ग्रहणी में पंचकर्म के बारे में बताया है, अस्थि प्रदोष जन्य रोगों में, मदमूर्छा में पंचकर्म की बात आई है, जनपदोध्वंस की चिकित्सा में पंचकर्म की बात आई है, दूषी विष में पंचकर्म की बात आएगी और योनि व्यापद की चिकित्सा में पंचकर्म का प्रयोग करना चाहिए, ऐसा लिखा हुआ आएगा। जैसे ये त्रिदोषद ग्रहणी में चिकित्सा पंचकर्माणि कार्येत, मतलब पंचकर्म का प्रयोग। फिर नीचे का लिख रहा है घृत क्षार आशा वरिष्ठ, किसके लिए देते हैं? अग्निवर्धन के लिए, घृत सार क्षार आशा वरिष्ठ को अग्निदीपन के लिए दिया जाता है। फिर आता है व्यत्यास चिकित्सा। अब ये आप व्यत्यास चिकित्सा फोर्टीन्थ चैप्टर में पढ़ गए हैं, लेकिन व्यत्यास चिकित्सा का मतलब होता है क्रम से चिकित्सा, एक के बाद एक, क्रमांतर में चिकित्सा, क्रम बदल कर चिकित्सा, ये व्यत्यास चिकित्सा का मतलब होता है। तो यहाँ पे क्रम किसका बदला वो डिपेंड करता है। जो आप अर्श रोग पढ़ते हैं वहाँ पे मधुर अम्ल, ठीक है, व्यत्यासान मधुर अम्लम ऐसे करके एक वर्ड आया है, यानी वहाँ पे मधुर और अम्ल लवण का अल्टरनेशन में या क्रम से उपयोग करने को बोला गया है। यहाँ पे व्यत्यास चिकित्सा किसके लिए कही गई है कि वात पित्त कफ में जो अपन ने चिकित्सा बताई है वात पित्त कफ जन्य ग्रहणी की, उसी को क्रम से, ठीक है, क्रम से एक के बाद एक प्रयोग करना जो है ये व्यत्यास चिकित्सा यहाँ पे बताई है, ठीक है। समझ में आई आपको बात कि अर्श रोग में तो मधुर अम्ल लवण को क्रम से सेवन करने को बोला था, और यहाँ पर जो वातज पित्तज और कफज ग्रहणी की जो चिकित्साएं बताई गई हैं उनको जो है क्रम से उपयोग करने को बोला गया है। <clears throat> फिर श्लेष्मिक ग्रहणी में आवस्थी की चिकित्सा, एक मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ राजयक्ष्मा में भी, ठीक है। अतिवारा की ग्रहणी, अतिसार, वातरक्त, ठीक है, राजयक्ष्मा और ग्रहणी, ये चार रोगों में आएगा वर्ड अवस्थी की चिकित्सा, अवस्था के अनुसार चिकित्सा करना। तो कफज ग्रहणी में अवस्था के अनुसार चिकित्सा करनी चाहिए, ठीक है। फिर एक पीजी के लिए आज इंपॉर्टेंट बात आती है निष्ठीवन चिकित्सा का वर्णन। तो विषम ज्वर और कफज गुल्म में जो है निष्ठीवन चिकित्सा की जाती है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है।
आगे हम बात करें तो आ, फिर आता है घृत के बारे में बताया गया है कि घृत श्रेष्ठ अग्निदीपक होता है, ठीक है। तो दुर्बल अग्नि को तीव्र करने के लिए स्नेह उत्तम औषधि है। स्नेह से तीव्र की हुई जठराग्नि जो होती है वो गुरु अन्नपान सेवन से शांत नहीं, शांत नहीं होती है। यानी अगर आपने घृत सेवन से जो अग्नि दीप्त की है उसके बाद गुरु अन्नपान का भी सेवन करते हैं तो भी मंदाग्नि जल्दी से आती नहीं है। हालांकि निरंतर सेवन करोगे तो कभी ना कभी तो नुकसान करेगा ही वो, तो लेकिन फिर भी थोड़ी ज़्यादा टाइम तक वो स्थिर रहती है अग्नि, ठीक है। तो यहाँ पे घृत का बहुत महत्व है अग्निदीपन में। अब एक सवाल आता है, घृत जो होता है वो शीतवीर्य वाला होता है, गुरु स्निग्ध होता है, ठीक है, मधुर रस होता है, मधुर विपाक होता है, तो वो तो अग्निमांद्य करना चाहिए, लेकिन वो दीपन करता है तो वो प्रभाव वेद से काम करता है। ये एक चीज़ याद रखने वाली है, ठीक है। फिर आमातिसार, नाम तो आ गया ना आमातिसार यहाँ पे, तो आमातिसार में क्या है, दीपनीय घृत का प्रयोग बताया है आचार्य चरक ने, ठीक है। फिर उसके बाद मात्रा पूर्वक घृत सेवन करने से वायु दोष रहित होकर अपने मार्ग में चल जाती है, यानी वातानुलोमन हो जाता है। वायु अग्नि के समीप में रहती है, इसलिए वह अपनी क्रिया द्वारा अग्नि को बलवान बनाती है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना आप। समान वायु के बारे में यहाँ पे बात की गई है, जैसे यहाँ पे बताया भी रखा है समान वायु के प्राकृतिक कार्य में कि समानो अग्नि समीपस्थ कोष्ठे चरति सर्वतः अन्नम ग्रहणति पचति विवेचयति मुंचयति, यानी कि ग्रहणी अग्नि को बल देने का काम करती है, साथ में विवेचन और मुंचन यानी सार और प्रसाद और किट्टपाक को अलग करने का भी काम करती है, ठीक है। मल विबंध हो रखा हो तो क्या है, अग्निमांद्य और मल विबंध हो रखा हो तो नमक और घृत को मिलाकर उसका भोजन में, भोजन के मध्य में प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। नवर्ण घृत का जो योग है वो मंदाग्नि प्लस मल विबंध की स्थिति में उपयोगी होता है, ठीक है। अब मंदाग्नि में कर्तव्य बता रखे हैं, पहले उदावर्त जन्य मंदाग्नि, यहाँ पे कॉज बता रखा है पहले, फिर उसके बाद चिकित्सा बता रखी है। इसमें निरूह अनुवासन बस्ती करनी चाहिए। वातादि दोषों के अधिक बढ़ जाने के कारण हुई मंदाग्नि में शोधन करना चाहिए, ठीक है, वमनादि द्वारा। फिर रोग युक्त, रोग से युक्त होने पर मंदाग्नि, ठीक है, तो रोग से अगर युक्त हो जाते हैं तो उसमें मंदाग्नि हो जाती है, फिर उसमें अग्निदीपक जो घृत है उसका प्रयोग किया जाता है। और लंबे टाइम तक उपवास करने से किसी की मंदाग्नि हो गई हो तो मंड पेय विलेपी आदि, यानी जो संसर्जन क्रम की अपन ने बात की थी उसका प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अन्न में अवपीड़क घृत, बलवर्धक, अग्निदीपक और भृंगण होता है, ठीक है। अन्न में अवपीड़क घृत या मिला हुआ घृत जो अपन यूज लेते हैं वो अग्निदीपक होता है, भृंगण करता है और जो है बलवर्धन करता है, ठीक है। <clears throat> फिर है यहाँ पे उचित मात्रा में आहार लाभ कर, तो यहाँ पे इसने बस यही बोला है कि भोजन का न करना यानी अभोजन और भोजन का अधिक मात्रा में करना, दोनों ही जाठराग्नि का नाश करते हैं। इसलिए जो है हमेशा उचित मात्रा में भोजन का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। फिर हम आगे आते हैं तीक्ष्णाग्नि या भस्मक रोग। तो नरे क्षीण कफे पित्तम मारुत कुपितम मारुतानुगम, यहाँ पे गुरु आ, क्या बोलते हैं, कफ की तो होती है क्षीण, ठीक है, पित्त होता है क्षीण और वायु होती है बढ़ी हुई, ठीक है। तो, तो यहाँ पे यही लिख रखा है इसने, जब मनुष्य के शरीर में कफ क्षीण हो जाता है और पित्त के साथ जो है वायु लगी रहती है, तो पित्त अग्नि के स्थान में जो ग्रहणी कला है मतलब उसमें जाकर अपनी गर्मी से जठराग्नि को बल देता है। जब जठराग्नि का बल बढ़ जाता है तो वह अग्नि वायु, अग्नि और वायु मतलब वह अग्नि और वायु रुक्ष शरीर में अन्न के गुणों को दबाकर शीघ्र ही पचा डालते हैं, ठीक है। अग्नि और पित्त के सहयोग से तीक्ष्ण अग्नि, तीक्ष्ण जठराग्नि खाए हुए आहार को बार बार शीघ्र ही पचा डालती है। यदि शीघ्र ही अन्य आहार न मिले तो अन्न को पकाकर रक्त आदि धातुओं को <clears throat> पचाने लगती है, ठीक है। फिर धातुओं के पचने पर दुर्बलता, अनेक प्रकार के रोग और मृत्यु तक संभव हो जाती है, ठीक है। भोजन करने के बाद कुछ देर के लिए रोगी को शांति मिलती है, पर जब भोजन पच जाता है तो रोगी को परेशानी आती है, फिर वापस बेचैन हो उठता है, फिर वापस उसको सिम्टम दिखाई देने लग जाते हैं। क्या सिम्टम? पिपासा, श्वास, दाह, मूर्छा आदि जो रोग है उसमें उत्पन्न हो जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखिएगा। तो तीक्ष्णाग्नि का कारण क्या हुआ? पित्त और वात का बढ़ जाना और कफ का क्षीण हो जाना। जब ऐसा होता है तो जो बढ़ा हुआ पित्त है वो ग्रहणी कला यानी पित्त के स्थान में जाकर जाठराग्नि को बल देता है। यह बढ़ी हुई जाठराग्नि और वायु की रुक्षता मिलकर जो होती है वो अन्न के गुणों को दबा देती है और उसको शीघ्र पचा देती है, ठीक है। अगर रोगी को शीघ्र आहार न मिले तो फिर क्या होता है कि यही जो अग्नि है वात के साथ मिलकर क्या करती है, जो धातुएं होती है रक्तादि धातुएं, उनको पोषण या उनका शोषण करने लग जाती है, उनको पचाने लग जाती है। अब जब धातुएं क्षीण होंगी तो क्या होगा, रोगी क्षीण होगा, रोगी दुर्बल होगा, रोगी दुर्बल होगा तो वो अनेक प्रकार के रोगों से ग्रस्त होगा और उसको अनेक प्रकार के रोग होंगे तो वो मृत्यु को प्राप्त हो सकता है। तो ये तीक्ष्णाग्नि के बारे में। फिर तीक्ष्णाग्नि की चिकित्सा में बता रखा है यहाँ पे कि गुरु, स्निग्ध, शीतल, मधुर और विज्जल यानी पिच्छिल अन्नपान द्वारा उसकी शीघ्र शांति करनी चाहिए, ठीक है। अगर गुरु स्निग्ध आहार करते वक्त उसे अजीर्ण भी हो जाए तो भी उसे बार बार भोजन देना चाहिए, ठीक है। जिससे क्या है कि भोजन के न रहने से वह तीव्र जाठराग्नि रोगी को मार न दे। मतलब इसमें अगर अजीर्ण भी होगा ना उसको ज़्यादा खिलाने से तो भी कोई टेंशन की बात नहीं, क्योंकि अग्नि तेज है वो पचा ही लेगी उसको, ठीक है। तो ऐसे में क्या है, कंटिन्यू उसको गुरु स्निग्ध आहार देते रहना है, ठीक है।
ये है एक तो। फिर भस्मक रोग में आहार बता रखा है यहाँ पे, पायस यानी खीर, खीर गुरु होती है, क्रशरा खिचड़ी, तिल के तेल और उड़द की खिचड़ी, स्निग्ध आहार जैसे मालपुआ आदि, चावल के आटे का बनाया हुआ स्निग्ध आहार, इक्षु विकार, औदक, अनूप मांस, इन सबको घी में भून कर खिलाना चाहिए, ठीक है। और स्थिर जल में रहने वाली जो मछलियाँ होती हैं उनका जो है चिकनी मछलियाँ, उनका प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। फिर आता है भेड़ के घृत का प्रयोग। भेड़ का घृत क्या है, गुरु होता है, अभिसंधि होता है। तो आविकम च भृतम मांस मद्यात अत्यग्निनाशनम, कि भेड़ का मांस घी घी में भून कर अथवा पेया विलेपी यवागु में भी मिलाकर या केवल घृत का पान भूख लगने पर अत्यग्नि रोग को शांति करने में काम कर आता है, ठीक है। गोधूम चूर्ण मंथम वा, आ, एक सेकंड रुको, इसमें दिख नहीं रहा, हाँ, वैद्यत्वा सिराम पिबेत, कि गेहूं के आटे को घी में भूनकर जल में घोलकर चीनी मिलाकर पीना चाहिए, ठीक है। शिरावेद द्वारा रक्त मोक्षण भी करा सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद जीवनीय गण का द्रव्यों को दूध में पकाकर जो है ग्रहण करवाना चाहिए। ये सब जो है चिकित्साएं भस्मक रोग की हैं। तो भस्मक रोग में आहार का सिद्धांत आगे यहाँ पे बताएगा डिटेल में। तो आहार का सिद्धांत वही है यहाँ पे, मधुर, मेधावर्धक, कफवर्धक, ठीक है, गुरु आहार का जो है यहाँ पे सेवन करना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा अत्यग्नि में नारी स्तन्य यानी नारी क्षीर और इसके अलावा औदुम्बर त्वचा, औदुम्बर त्वक गूलर की छाल का कल्क से प्राप्त हुई जो खीर है उसका प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। नारी क्षीर प्लस औदुम्बर की छाल का प्रयोग तीक्ष्णाग्नि में करना चाहिए, ठीक है। तो तीक्ष्णाग्नि के बारे में अपन ने क्या क्या जाना वो एक बार देख लेते हैं, माफ़ कीजिएगा। तो तीक्ष्णाग्नि के बारे में अब तक अपन ने क्या क्या जाना वो देख लेते हैं। <clears throat> सबसे पहले तीक्ष्णाग्नि अत्यग्नि, इसमें क्या होता है, कफ क्षीण हो जाता है, वात पित्त प्रकोपित हो जाते हैं। ये बढ़ा हुआ पित्त क्या होता है, वात के साथ मिलकर ग्रहणी कला में जाकर अपनी उष्मा से जाठराग्नि को बल देता है। ये जाठराग्नि शीघ्र ही खाए हुए अन्न को पचा देती है। अगर वापस अन्न नहीं मिला तो ये धातुओं को पचाने लग जाती है। धातुओं के पचने से क्या होता है, रोगी दुर्बल हो जाता है। दुर्बल हो जाता है तो वो उसके अनेक रोग उत्पन्न होते हैं, अनेक रोग उत्पन्न होने से उसकी मृत्यु भी हो सकती है, ठीक है। अग्नि के अधिक बढ़ जाने के कारण उसको पिपासा, अधिक्य, श्वास, दाह, मूर्छा आदि उपद्रव दिखाई देते हैं, उसके उपद्रव होते हैं उत्पन्न, ठीक है। चिकित्सा की बात करें तो इसमें क्या है, गुरु, कफवर्धक, स्निग्ध, शीत, मधुर, पिच्छिल अन्नपान का सेवन करना चाहिए। आहार में क्या दे रखे हैं, जो गुरु आहार है जैसे कि खीर हो गया, तिल मिलाई उड़द की खिचड़ी हो गई, उड़द कितना भारी होता है, चावल के आटे का बना स्निग्ध आहार हो गया, इक्षु विकार हो गए, ओदक ओदक या अनूप मांस को घी में भून कर देना, ठीक है, ये सब करना चाहिए। इसके अलावा भेड़ का घी, नारी क्षीर, उदम्बर की छाल का कल्क, ठीक है, गेहूं के आटे को घी में भूनकर और उसका सत्तू बनाकर चीनी मिलाकर पिलाना चाहिए। और इसमें सिद्धांत क्या बता रखा है यहाँ पे, मधुर मेधावर्धक कफवर्धक जो आहार विहार है, अभिसंधि जो आहार विहार है, उनका जो है यहाँ पर सेवन करने के बारे में बता रखा है, ठीक है। अब आगे समाग्नि का महत्व, पुष्ट आयु बल वृद्धि, ठीक है, कफे वृद्धे जिते पित्ते मारुते चानल समय, मतलब यहाँ पे अगर आप समाग्नि का सेवन करोगे तो आपके क्या होंगे, जो भी दोष है तीनों दोष वो समावस्था में बने रहेंगे। वो समावस्था में बने रहेंगे तो समाग्नि द्वारा खाए हुए या पचाए हुए अन्न से पुष्टि, आयु और बल की वृद्धि होगी, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखना। फिर उसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समशन विषमासन अध्यशन। इनका मतलब तो आपको पता है, लेकिन पाँच नंबर में या दस नंबर में कई बार क्या होता है, ये लाइन उठा के पूछ लेते हैं। त्रीणि अप्यतेन, त्रीणि अप्येतानि मृत्युम वा घोरान व्याधीन सृजन्ति वा। ये पूछ लेते हैं किन ती, किन तीन रोगों के, किन तीन अवस्थाओं के कारण भयंकर व्याधियाँ उत्पन्न होती हैं। इस लाइन को जो है स्पष्ट कीजिए, सिद्धि कीजिए। तो वहाँ पे आपको कुछ नहीं है, समशन, विषमाशन और अध्यशन का वर्णन करना होता है। समशन क्या होता है, पथ्य पथ्य को मिलाकर सेवन करना, ठीक है। अध्यशन क्या होता है, एक खाना पचा नहीं उससे पहले दूसरा खाना खा लेना। विषमाशन क्या होता है कि अल्प काल में या निश्चित काल नहीं होता कोई खाने का, अनिश्चित काल में, ठीक है, या जो काल अपन को जिसमें खाना चाहिए उससे पहले या बाद में अगर आहार करते हैं तो उसको विषमाशन कहते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे कब कब आहार लेना चाहिए इसके बारे में बता रखा है कि प्रातःकाल, ये देखो, प्रातःकाल सेवन किए गए आहार के पूर्ण पाचन अगर न भी हो तो भी सायंकाल भोजन करने से कोई हानि नहीं होती है। इसका कारण यह है कि जिस प्रकार दिन में सूर्य की किरणों से कमल खिला रहता है, उसी प्रकार दिन में सूर्य की किरणों से हृदय विकसित रहता है। हृदय के विकसित होने के कारण सभी स्रोत खुले रहते हैं। कुल मिलाकर अपन को इसमें एक उपमा दे रखी है, पर अपन को मेनली याद कर रखना है कि जो अपने शरीर के सभी स्रोत होते हैं वो एक्टिव होते हैं, ओपन होते हैं, तो वो जल्दी जल्दी काम कर सकते हैं। अगर अजीर्ण रह भी गया तो वो दिन में, दिन के टाइम में उसका, शाम के टाइम तक उसका पाचन कर देते हैं, इसलिए वहाँ पे कोई हानि नहीं होती है, ठीक है। पर रात्रि में ऐसा नहीं करना है, रात्रि में थोड़ा सावधानी से खाना खाना है, ठीक है। ये चीज़ आ गई। फिर उसके बाद अपने आता है, ये देखो रात्रि में क्यों नहीं करना चाहिए, ये भी बता रखा है यहाँ पे आचार्यों ने। तो क्या बता रखा है, रात्रि के समय हृदय मलान रहता है, अर्थात अधिक कार्यशील नहीं रहता, स्रोतों के मार्ग बंद रहते हैं। स्रोतों का मार्ग बंद रहने से रात्रि में खाए हुए आहार में क्लेद उत्पन्न हो जाता है, गीलापन हो जाता है।
शरीर की सभी धातुएं भी क्लेदयुक्त हो जाती हैं, क्योंकि स्रोत बंद रहने से उनमें रहने वाली धातुओं में पूर्ण गति नहीं हो पाती। अतः रात्रि में खाए हुए आहार का पूर्ण पाचन न हुआ हो तो वह सड़कर गीला हो जाता है। अब प्रातःकाल में अजीर्ण होने पर भी दूसरा आहार कर लिया जाए तो विकृत, वह विकृत हो जाता है। जैसे पके हुए दूध में यदि कच्चा दूध डाल दे तो वह फट जाता है। ठीक है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। समझ में आ गई आपको बात? ये नहीं समझ में आई तो एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा ताकि मैं आपको वापस क्लियर कर दूँ। तो इस प्रकार हमारा ग्रहणी रोग अध्याय भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। विभिन्न चिकित्साओं के यहाँ पे बात कर ली, सब बात कर ली। यहाँ पे एक तक्रारिष्ट और चित्रकादि वटी, इनको थोड़ा आप ध्यान से एक बार वापस देख लेना, क्योंकि ये कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन के रूप में यूजी में पूछ लिए जाते हैं। इस प्रकार हमारा आज ग्रहणी अध्याय भी समाप्त होता है। मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। चैनल को लाइक करें, शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि इस पेंडेमिक के समय में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आयुर्वेद का ज्ञान पहुंच सके, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को आयुर्वेद की जो है नॉलेज मिल सके। यहाँ पे हम डिटेल्ड लेक्चर डाल रहे हैं, ये भी नहीं कि कोई बस टिप्स एंड ट्रिक्स डाल रहे हों। तो आप पढ़ सकते हैं, आराम से समझ सकते हैं चीज़ें। कोई समझ में ना आए चीज़ तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।